अगर मैं आपको कहूँ कि आज जिस जगह आप बैठे हो, वो ज़मीन आज से करोड़ों साल पहले 8500 डिग्री के तापमान में उबल रही थी, या ये बोलूँ कि जहाँ आप बैठे हो वो जगह लाखों सालों तक बर्फ़ से ढकी हुई थी। जी हाँ, ये दोनों बातें मैं बना के नहीं बोल रही हूँ, ये दोनों बातें सच है। इस वीडियो में मैं आपको हमारी पृथ्वी के करोड़ों साल की हिस्ट्री कुछ मिनटों में बताने वाली हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं गिन्नी ढोंडियाल आज आपको पृथ्वी के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग हिस्ट्री बताती हूँ। जिस जगह आज हमारा सोलर सिस्टम है, वहाँ अलग-अलग तरह की गैस और धूल के बादल हुआ करते थे। साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग ये धूल के बादल से दूर एक स्टार हुआ करता था। वक्त के साथ-साथ इस तारे की ऊर्जा कम होने लगी, जिस वजह से उस तारे में बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ। ब्लास्ट की वजह से अंतरिक्ष की धूल एक दूसरे से दबने लगी। इस समय बादलों में मौजूद धूल के पार्टिकल्स दबाव और गर्मी के कारण बड़े-बड़े एस्ट्रॉयड और पत्थरों में कन्वर्ट हो चुके थे और इसी दबाव की वजह से इन बादलों में मौजूद रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस ने ग्रेविटी का निर्माण किया। इस ग्रेविटी के कारण बीच में हाइड्रोजन और हीलियम इकट्ठा होने लगे और ये इतनी ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा हुए कि बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ और इसी ब्लास्ट की वजह से हमारा सन यानी सूरज का जन्म हुआ। अंतरिक्ष में फैले एस्ट्रॉयड में भारी वजन की वजह से सूरज के करीब आकर सूरज के चक्कर लगाने लगे। धीरे-धीरे इन एस्ट्रॉयड में टक्कर होने लगी, जिसके कारण मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स जैसे प्लैनेट फॉर्म हुए। साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग हमारी अर्थ और मार्स के बीच एक थिया नाम का प्लैनेट सूरज के चक्कर लगाता था। अर्थ में ग्रेविटी होने की वजह से सूरज के चक्कर लगाने वाला एस्ट्रॉयड अब अर्थ के चक्कर लगाने लगा और धीरे-धीरे करोड़ों साल तक ये हमारी पृथ्वी में गिरते रहे। और यही सब हमारे पड़ोसी ग्रह थिया पर भी हो रहा था, जिस वजह से थिया प्लैनेट हमारी अर्थ के करीब आने लगा और एक वक्त ऐसा आया कि ये थिया प्लैनेट हमारी अर्थ से टकराया। इस टकराव की वजह से पृथ्वी के हिस्से पार्टिकल्स के रूप में अंतरिक्ष में फैल गए और रिंग्स की तरह पृथ्वी के चक्कर लगाने लगे। और जब चक्कर लगाते हुए पार्टिकल्स एक दूसरे से टकराते रहे तो इनसे बना हमारा मून यानी चाँद। उस वक्त पृथ्वी पर एक ही समुद्र हुआ करता था और वो था 1900 डिग्री के तापमान में उबलता हुआ लावा। फिर वक्त के साथ पृथ्वी धीरे-धीरे ठंडी हुई, जिसके कारण पृथ्वी के हैवी एलिमेंट्स जैसे मेटल और रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स पृथ्वी के सेंटर में इकट्ठा हो गए और जो एलिमेंट्स हल्के थे वो पृथ्वी के सरफेस पे आ गए। कुछ सालों तक पृथ्वी पे एस्ट्रॉयड की बरसात हुई और इन एस्ट्रॉयड में जमा था नमक, मिनरल्स और पानी। और जब करोड़ों साल तक ये हमारी पृथ्वी पर गिरते रहे तब हमारी पृथ्वी की सरफेस पानी से भरने लगी।
साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग इसी समय गहरे पानी के अंदर पहली बार माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जन्म हुआ था। लाखों सालों बाद एक वक्त ऐसा आया जब पृथ्वी की पूरी सतह पानी से ढक चुकी थी। हमारी पृथ्वी के सबसे अंदर का कोर रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स की वजह से हमेशा गर्म रहता है, लेकिन जब पृथ्वी की सरफेस ठंडी होती है तो ज़मीन के अंदर की गर्मी बाहर नहीं आ पाती है, जिसके कारण हमारे वॉल्केनो का निर्माण होता है। और उस वक्त ऐसा ही हुआ, पानी से ढकी पृथ्वी पर हज़ारों की गिनती में ज्वालामुखी निकलने लगे और आने वाले लाखों सालों तक इन ज्वालामुखियों का निकलना जारी रहा, जिससे पानी के ऊपर ज़मीन का निर्माण हो रहा था। उस वक्त पृथ्वी पे वातावरण ना होने की वजह से अंतरिक्ष से एस्ट्रॉयड लगातार पृथ्वी पर गिर रहे थे। आज से लगभग 300 करोड़ साल पहले पृथ्वी पे ऐसा वक्त आया कि पृथ्वी का वातावरण स्थिर होने लगा था, ज्वालामुखी निकलने कम हो गए और उस समय पृथ्वी का एक दिन 12 घंटे का हुआ करता था। साल बीते और धीरे-धीरे हमारे पानी के अंदर के माइक्रो ऑर्गेनिज्म विकसित होते गए। आज से लगभग 250 करोड़ साल पहले पहली बार पृथ्वी पे ऐसे जीवों का निर्माण हुआ जो जीने के लिए ये पानी के अंदर के मिनरल्स और धूप का इस्तेमाल करते थे और ऑक्सीजन बाहर निकालते थे। और इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से हमारे इन्वायरमेंट में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती गई और इस ऑक्सीजन की वजह से हमारी पृथ्वी का एटमॉस्फेयर बनना शुरू हुआ। फिर एक वक्त ऐसा आया कि हमारे एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन की मात्रा इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म खत्म होने लगे। इस वक्त हमारी पृथ्वी अब ठंडी होने लगी थी और ऑक्सीजन से भी भर चुकी थी, जिसके कारण ज़मीन और हमारे एटमॉस्फेयर में आयरन और ऑक्सीजन रिएक्ट होने लगे। और एक वक्त ऐसा आया कि इस रिएक्शन की वजह से हमारी पृथ्वी लाल दिखने लगी। वक्त बीता और धरती के टेक्टोनिक्स प्लेट्स में दरार आने लगी और ज़मीन के अंदर का लावा अब ज़मीन से बाहर उबलने लगा। और इस समय हमारी पृथ्वी पर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ गई और पृथ्वी पर शुरू हुई एसिड रेन। इस एसिड रेन की वजह से पृथ्वी का तापमान अब घटने लगा और कुछ समय बाद तापमान इतना घटता गया कि पृथ्वी का पानी बर्फ़ में कन्वर्ट हो गया। इस समय पृथ्वी पर पहली बार आइस एज आया और पूरी पृथ्वी सफ़ेद बर्फ़ से ढक गई। आमतौर पर जब सनलाइट पृथ्वी पर पड़ती है तो ज़मीन सनलाइट को एब्जॉर्ब करती है, लेकिन इस समय पूरी पृथ्वी बर्फ़ से ढक चुकी थी तो सनलाइट एब्जॉर्ब करने की जगह रिफ्लेक्ट होके वापस जा रही थी और सालों तक पृथ्वी बर्फ़ से ढकी रही। लेकिन फिर ज़मीन के अंदर के ज्वालामुखी फूटने शुरू हुए और इसकी गर्मी से बर्फ़ पिघलने लगी और इस समय जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म बर्फ़ के अंदर दबे थे वो ऑक्सीजन का इस्तेमाल करके खुद को बदल रहे थे और इसी समय पानी के अंदर छोटे-छोटे प्लांट्स निकलने शुरू हुए। वॉल्केनो फूटने की वजह से फिर एक बार एसिड रेन स्टार्ट हुई और फिर पृथ्वी बर्फ से ढक गई। ऐसा हजारों साल तक बार-बार होता रहा और धीरे धीरे समुद्री जीव पृथ्वी के एनवायरनमेंट के हिसाब से विकसित हुए। काफ़ी माइक्रो ऑर्गेनिज्म खत्म हो गए, लेकिन जो बच गए वो एनवायरनमेंट के हिसाब से बदलते गए। अब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म सी क्रिएचर यानी समुद्री जीव बन चुके थे। अब धीरे धीरे ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ी और एसिड रेन कम होने लगी और इस ऑक्सीजन की वजह से हमारी पृथ्वी को मिली ओजोन लेयर। करीब 47 करोड़ साल पहले पृथ्वी की सरफेस पर पहली बार मोसोस नाम का प्लांट उगने लगा और फिर वक्त आगे बढ़ा और पृथ्वी पर अलग अलग प्लांट्स उगने लगे और इस समय कुछ पेड़ तो इतने बड़े हुए कि उनकी लंबाई 80 से 100 फीट तक पहुँच गई। और अब आया वो वक्त जब समुद्री जानवर समुद्र से बाहर निकले और ज़मीनी जानवर में बदलने लगे। इस समय पृथ्वी की पूरी ज़मीन एक ही जगह थी, जिसे हम आज पेंजिया आइलैंड बोलते हैं। वातावरण बदला और पृथ्वी का एक दिन 21 से 23 घंटे का होने लगा। अब जो समुद्री जीव समुद्र से बाहर रहने लगे, वो वातावरण के हिसाब से बदलने लगे और धीरे धीरे उनकी बॉडी, कलर, स्ट्रक्चर बदलने लगा और वो डायनासोर में कन्वर्ट हो गए। जिन डायनासोर ने पेड़ पौधे खाए वो लंबे होते गए और जिन्होंने शिकार किया वो छोटे और तेज़ हो गए। इन डायनासोर्स ने पृथ्वी पर 20 से 30 करोड़ साल तक राज किया। इस समय डायनासोर्स पानी, ज़मीन, हवा सब जगह इन्हीं का ही राज था। आज से लगभग साढ़े छः करोड़ साल पहले पृथ्वी की तरफ आज के माउंट एवरेस्ट से भी बड़ा लगभग 4.5 लाख किलो जितना एस्ट्रॉयड लगभग 8000 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से पृथ्वी से टकराया। इस टक्कर से जो ऊर्जा निकली वो लगभग आज के 10 करोड़ परमाणु बॉम्ब फटने जितनी थी। जहाँ ये एस्ट्रॉयड गिरा वहाँ के जानवर, पेड़ सब भाप बन गए और धीरे धीरे इस एस्ट्रॉयड से निकली गर्मी, धूल और गैसेस पृथ्वी की सरफेस का सब कुछ खत्म कर दिए। खतरनाक गैसेस के कारण पृथ्वी पर फिर एसिड रेन हुई और पृथ्वी फिर बर्फ से ढक गई, लेकिन ज़्यादा समय के लिए नहीं। 80 से नब्बे हज़ार साल बाद ये बर्फ़ पिघलने लगी और फिर हमारे पृथ्वी का एनवायरनमेंट स्टेबल होने लगा। प्लांट्स फिर उगने लगे और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज़मीन के अंदर बच गए थे वो बाहर निकलने लगे और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज़मीनी जीव में बदले और बाद में ये जीव बंदरों में कन्वर्ट हुए। अब धीरे धीरे ये बंदर अपने पाँव पे चलने लगे अपना पेट भरने के लिए। धीरे धीरे ये एप्स यानी वानर में कन्वर्ट हुए। खाने की तलाश में ये एप्स पृथ्वी पे एक जगह से दूसरी जगह जाने लगे और अलग अलग जगह जाने के कारण उनका रंग रूप बदलने लगा।
वक्त के साथ ये आदिवासी बने, फिर वक्त बदला और आदिवासी ने तरह तरह के आविष्कार किए और वक्त के साथ ये वातावरण के हिसाब से इन्होंने इंसान का रूप लिया। क्या आप जानते हैं हमको एक इंसान तक आने में लगभग 450 करोड़ साल का समय लगा। अब आप सोच सकते हैं कि एक इंसान तक पहुंचने के लिए हमने कितना लंबा सफ़र तय किया। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.